दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको batane vala हूं apna app में job के लिए अप्लाई करना और अपने मनपसंद job को पाने का सबसे आसान तरीका। दोस्तों देखिए, अगर आप पढ़े लिखे हैं, आप घर पे बैठे हैं, तो अब आप apna app में job के लिए अप्लाई कर सकते हैं, अपने मनपसंद job को पा सकते हैं। पहले क्या था कि इसमें काफ़ी कम job था, काफ़ी कम सिटी में था, लेकिन अब ये पूरे भारत में फैल गया है और इससे आपको काफ़ी इजी तरीके से आप अपने मनपसंद आपके एरिया में ही job मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर आप भी job पाना चाहते हैं तो चलिए मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस सिखाता हूं कि apna app में job के लिए कैसे अप्लाई करें, मनपसंद job को कैसे फाइंड करें। तो चलिए मैं आपको मोबाइल स्क्रीन पर ले चलता हूं और आपको दिखाता हूं कि कैसे job के लिए अप्लाई किया जाता है और कैसे आप इंटरव्यू दे करके job ज्वाइन करेंगे।
दोस्तों इसके लिए सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, उसके बाद इस सब्सक्राइब वाला बटन पर सब्सक्राइब कीजिएगा, उसके बाद इस घंटी पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा। दोस्तों apna app में job पाने के लिए सबसे पहले आपको apna app Download करना होगा। तो इसके लिए प्ले स्टोर ओपन करेंगे, उसके बाद इसके सर्च बार में जाएंगे और सर्च करेंगे apna app. जैसे ही सर्च करेंगे तो ये वाला एप्लीकेशन आपके सामने आएगा, इसे Download कर लेंगे। इस एप्लीकेशन का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूं, आप वहीं से डायरेक्ट Download कर सकते हैं। उसके बाद इसको ओपन करेंगे। ओपन करेंगे तो यहाँ पर देखिए टॉप कुछ कंपनी दिख रहा है, इसमें भी आपको job मिल सकता है। तो job पाने के लिए सबसे पहले मोबाइल नंबर से रजिस्टर करना होगा। तो यहाँ पे मोबाइल नंबर डालेंगे, उसके बाद इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके नंबर पर 4 अंक का ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ डालेंगे। जैसे ही ओटीपी डालेंगे तो ये ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमसे लैंग्वेज पूछ रहा है, जो भी लैंग्वेज आपको अच्छी तरह से पढ़ना आता है आप उसे सिलेक्ट करेंगे। चलिए मैं इंग्लिश सिलेक्ट करता हूँ, उसके बाद नेक्स्ट। उसके बाद दोस्तों इसमें हमें कुछ इस तरीके का एक कार्ड बनाना होगा। जब भी हम किसी भी job के लिए अप्लाई करेंगे तो ये कार्ड वो लोग देखेंगे। इस कार्ड में हमारा नाम, हमारा कितना वर्क एक्सपीरियंस है, मोबाइल नंबर, फोटो, एड्रेस सब कुछ रहेगा, ठीक है। तो ये कार्ड हमें बनाना होगा। तो चलिए हम बनाना चाहते हैं तो जस्ट यहाँ लेट्स गो पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए एक खाली कार्ड मिल गया है, इसमें सभी डिटेल्स हम भरेंगे, ठीक है। जब सभी डिटेल्स भरेंगे तब हमारा कंप्लीट कार्ड बनेगा। तो यहाँ पे आप अपना नाम डालेंगे, यहाँ पे सिटी डालेंगे, उसके बाद यहाँ पे जेंडर सिलेक्ट करेंगे, पुरुष है तो मेल नहीं तो फीमेल। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पे सिटी सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे हमसे लोकेशन भी पूछेगा कि किस लोकेशन में किस जगह आप job करना चाहते हैं। तो यहाँ पे चलिए हम लोकेशन भी डाल देंगे। उसके बाद जस्ट नेक्स्ट। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमसे पूछ रहा है कि जो काम के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं वो काम आप पहले किए हैं, आपका काम का कितना एक्सपीरियंस है। तो जैसे एक्सपीरियंस है तो यस नहीं तो नो। जैसे ही यस करेंगे तो यहाँ पर देखिए हमसे पूछ रहा है कि कितना टोटल एक्सपीरियंस कितना है, यहाँ पे भरेंगे। job का टाइटल यहाँ पे भरेंगे, क्या job करते थे। उसके बाद दोस्तों कंपनी का नाम बताएंगे, किस कंपनी में job करते थे, और यहाँ पे सैलरी बताएंगे कि आपको कितना सैलरी मिलता था, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट करेंगे। लेकिन अगर आप यहाँ पे नो करते हैं तो ये सभी चीज़ नहीं पूछेगा। अगर आप पहले job नहीं किए हैं तो जस्ट यहाँ पे नो पर सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एजुकेशन पूछ रहा है तो इस पर क्लिक करेंगे। अगर आप 10वीं पास हैं तो सिलेक्ट करेंगे, अपने हिसाब से जितना भी पढ़े हैं आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिस्ट आ जाएगा, आप किस सेक्टर में जॉब करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे देखेंगे जो भी जॉब आप करना चाहते हैं या फिर थोड़ा बहुत किए हैं तो उसको यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। तो चलिए मैं अपने हिसाब से यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा। ये ज़रूरी नहीं है कि आपको एक ही सिलेक्ट करना है, आप एक से ज़्यादा भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं दो तीन यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद डन करेंगे। जैसे ही डन करेंगे तो यहाँ पर देखिए सभी डिटेल्स हमारा आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है कि आपको एक प्रोफाइल पिक्चर यानी अपना एक फोटो अपलोड करना है। दोस्तों फोटो अपलोड करते समय ध्यान रखिए कि फोटो थोड़ा सा प्रोफेशनल टाइप में होना चाहिए। अगर आप देखते हैं कि जो भी ऑफिस में जॉब करते हैं वो कोट पैंट जूता सब कुछ मतलब थोड़ा सा स्टैंडर्ड दिखाना पड़ता है, तो ऐसा पिक्चर आप यहाँ पे अपलोड करें। अगर आप यहाँ पे एक नॉर्मल पिक्चर अपलोड करते हैं तो जॉब के लिए मुश्किल है, थोड़ा सा दिक्कत आपको आ सकता है। और अगर आपको इंटरव्यू के लिए कहीं पे भी जाना हो, इसमें अगर ऑनलाइन देना है तो ठीक है, कहीं ऑफिस में जाना है तो भी आपको जूता पहन करके जाना चाहिए, मतलब थोड़ा सा स्टैंडर्ड दिखाना होता है। तो यहाँ पे एक प्रोफेशनल पिक्चर अपलोड करेंगे। जब आप अकाउंट बनाएंगे तो ये ज़रूरी नहीं होता है कि साथ के साथ आप अपलोड करें, आप बाद में भी अपलोड कर सकते हैं। चलिए अब हमारे पास कोई भी ऐसा प्रोफेशनल पिक्चर नहीं है, हम इसको छोड़ देते हैं, तो यहाँ पर स्किप कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे हमसे ऐड कॉन्टैक्ट पूछा जा रहा है कि आप इसमें कॉन्टैक्ट नंबर ऐड करना चाहते हैं। चलिए हम इसको ऐड नहीं करेंगे, हम सीधा जॉब देखेंगे तो सी जॉब पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सी जॉब पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए हम आ जाएंगे इसके होम स्क्रीन पर और हमारा अकाउंट, हमारा कार्ड बन गया। और जो भी आप सिलेक्ट किए थे उसी हिसाब से यहाँ पे देखिए हमें कुछ जॉब दिखाई दे रहा है और इसका सैलरी भी दिखाई दे रहा है। मैं जो भी जॉब सिलेक्ट किया हूँ उसका सैलरी तीस से पैंतीस हज़ार है, इसलिए तीस से पैंतीस हज़ार दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से यहाँ पे देख सकते हैं। हमारे पास देखिए एक मैसेज भी आ गया इनके तरफ से, apna app के तरफ से, कॉन्ग्रेचुलेसन का। सबसे पहले तो हम ऑल पे हैं, यहाँ पे आप स्पेशल कैटेगरी भी देख सकते हैं कि आप किस में जॉब लेना चाहते हैं, लेकिन ऑल में देखें। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखें कि अगर आप जॉब के लिए देखते हैं तो यहाँ पर आपका लोकेशन वगैरह सब कुछ देखना होता है। तो जैसे मान लीजिए कि ये पहला वाला है, इसका सैलरी पैंतीस हज़ार रुपया है, तो इसको हमें तसल्ली से चेक करना होगा कि ये जॉब हमें लेना चाहिए या नहीं। तो इसको अच्छे से देखने के लिए जस्ट इसी पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हमें सैलरी बताया जा रहा है कि पच्चीस हज़ार से लेकर पैंतीस हज़ार तक सैलरी लगाया जा सकता है। और भी उसके बारे में सभी डिटेल्स यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे बताया जा रहा है कि इंग्लिश की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे एड्रेस आपको ज़रूर देखना है, ये आपके एड्रेस में ही होना चाहिए और आपके जितना नज़दीक हो उतना ही अच्छा होगा। टाइम टेबल भी यहाँ पे सब कुछ शो करेगा, तो आप यहाँ पे अच्छे से देखेंगे। अगर आपको लगता है कि इसमें हमें अप्लाई करना चाहिए तो अप्लाई फॉर जॉब पर क्लिक करेंगे, ये अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों उधर से हमारे पास कॉल आएगा और हमारा इंटरव्यू लेंगे। इंटरव्यू दो तरीके से लिया जा सकता है, ऑनलाइन भी ऑफलाइन भी। अगर ऑनलाइन लेते हैं तो यहीं से हमें आधार कार्ड, पैन कार्ड और भी जो डॉक्यूमेंट देखेंगे वो देखेंगे और वहाँ पे जाएंगे तो भी हमारे पास आधार कार्ड, पैन कार्ड और भी कुछ चीज़ें जो ज़रूरी चीज़ें होता है वो होना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि कभी भी जॉब के लिए अप्लाई करते हैं और वो लोग बोलते हैं कि आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है, लेकिन इससे पहले आपको इतना पैसा पे करना होगा, तो आपको कभी भी पैसा किसी को नहीं देना है, क्योंकि apna job app की तरफ से बताया जाता है कि इस पर पैसा नहीं मांगा जाता है। लेकिन इसमें कोई भी अगर आपसे पैसा मांगता है तो आपको पैसा नहीं देना है। आपसे बैंक डिटेल, ओटीपी, मैसेज, ये सब अपना पर्सनल डिटेल्स आपको नहीं देना है बैंक से रिलेटेड, ठीक है। आप अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड दिखा सकते हैं, ये सिंपल है, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से आप देखेंगे, अगर जो भी आपको जॉब पसंद आता है तो उसको देखेंगे और उसको अप्लाई करेंगे। इसके अलावा यहाँ पे ग्रुप का ऑप्शन आता है, ग्रुप में आएंगे तो यहाँ पे ग्रुप देख सकते हैं, ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं और भी लोग जॉब करते हैं उनसे भी बात कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों इस पर क्लिक करके जो भी जॉब के लिए अप्लाई करते हैं उनसे कनेक्ट हो सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं। सब मिला जुला करके आप लोगों से जितना बात करेंगे उतना ज़्यादा समझेंगे। उसके बाद यहाँ पे कार्ड का ऑप्शन आता है, जो भी हम कार्ड बनाए हैं वो कार्ड यहाँ पे आ जाएगा। हम प्रोफाइल पिक्चर अपलोड नहीं किए हैं इसलिए पिक्चर नहीं दिख रहा है, आपको पिक्चर जरूर अपलोड करना चाहिए, ये जॉब में काफ़ी हेल्प करता है। तो दोस्तों ये है apna app और इस तरीके से इसमें जॉब फाइंड कर सकते हैं, जॉब ले सकते हैं। जिस भी कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई करें उसके बारे में थोड़ा सा यूट्यूब गूगल पे चेक करें कि वो कितने लोगों को जॉब दिए हैं, इस साल में कितने लोगों को जॉब दिए हैं, उनका सैलरी क्या है, उनका रिकॉर्ड क्या है, उनका रेटिंग क्या है। तो ये चीज़ें आपको देखना चाहिए। अगर कंपनी पसंद आता है तो जस्ट अप्लाई पर क्लिक करेंगे, जॉब के लिए अप्लाई हो जाएगा और एक दो दिन के अंदर ही उधर से कॉल आ जाएगा कि आपको इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट कर लिया गया है, या फिर अगर रिजेक्ट करते हैं तो आपको बता दिया जाएगा कि आपको क्यों रिजेक्ट किया गया है।
तो दोस्तों ये है apna app, इसमें इस तरीके से जॉब के लिए अप्लाई करेंगे और अगर आप जॉब के लिए एलिजिबल होते हैं, आपको पसंद आता है तो इंटरव्यू देंगे और जॉब को ज्वाइन करेंगे।